आज हम आपके लिए लेकर आए हैं वेरी टैलेंटेड एंड यंग टैलिविजन एक्ट्रेस ग्रेसी गुस्वामी की बायोग्रफी तो आएए जानते हैं उनकी एक्टिंग जर्नी से जुड़ी कुछ बात हैं ग्रेसी गुस्वामी एक इंडियन यंग टीवी एक्ट्रेस हैं साथी वे फिल्म एक्ट्रेस भी हैं उनका जन 22 मई 2003 को वरोदरा गुजरात में हुआ था वो कई टीवी सीडर्स और शोज में अपने काम के लिए जानी जाती हैं उनके पिता का नाम बिटीन गोस्वामी है और मा का नाम वैशाली गोस्वामी है उनकी एक छोटी बहन भी है जिसका नाम प्रियांशी गोस्वामी है ग्रेसी न्यू एरा सीनियर स्कूल गुजराथ से अपनी स्कूलिन कम्प्रीट कर रही है और पढ़ाई के साथ साथ अपने एक्टिंग कर्यर में भी आगे बढ़ रही है टीवी सीरियल में काम शुरू करने से पहले उन्होंने 2013 में इंडियास बेस्ट ड्रामे बाज में पाटिसिपेट किया था 2014 में 11 साल की उम्र में ग्रेसी ने सोनी एंटर्टेन्मेंट टेलिविजन की सीरियल बंधन के साथ अपनी एक्टिंग कर्यर के शुरुआत की थी इस सीरियल में वें पिंकी पाटिल का रोल प्ले कर रही थी उसके बाद उन्होंने कॉलर्स टीवी सीरियल बाली का वदू में भी काम किया 2016 में ग्रेसी ने डांस शो चलग दिखलाजा में भी एज अ कंटेस्टेन्ट काटिसिपेट किया था इसके अलावा ग्रेसी ने क्राइम पेट्रोल माया भी मलिंग जैसे शोज में भी काम किया है सीरियल और शोज के अलावा ग्रेसी ने एडवर्टीजमेंट में भी काम किया है दीरे दीरे ग्रेसी इंडस्ट्री में फेमस होने लगी और उन्हें टेलिविजन इंडस्ट्री से फिल्म इंडस्ट्री में एंटर करने का मौका मिला 2017 में उन्होंने फिल्म बेगम जान में लाडली का रोल प्ले किया और फिर 2020 में फिल्म थपर में भी उन्होंने सानिया भगत का रोल प्ले किया हाल फिलाल ग्रेसी सोनी टीवी के न्यू सीरियल क्यों उठे दिल छोड़ाये में अमरित का रोल प्ले करती नजर आएंगी और ये सीरियल 25 जनवरी 2021 से शुरू होने जा रहा है तो गाइस ये थी टैलेंटेड एंड यंग एक्ट्रेस ग्रेसी गोस्वामी की लाइफ से जुड़ी कुछ खास बात है अब देखना ये है कि ये न्यू सीरियल क्यों उठे दिल छोड़ाये ग्रेसी के करियर को कितना आगे लेकर जाता है दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक ये सो मच पर वाचिंग दिस वीडियो